नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। तो तुला राशि वालों, आने वाले अगले 24 घंटों में आपकी जिंदगी में बहुत बड़े परिवर्तन होने वाले हैं। हम बात कर रहे हैं 20 अप्रैल 2023 के दिन के बारे में। यह दिन आपके जीवन में कई सारे उतार चढ़ाव लेकर आने वाला है, कई सारे परिवर्तन इस दिन होने वाले हैं, क्योंकि दो दो बड़े ग्रह एक ही राशि में संचार कर रहे हैं। ऐसे में दोस्तों, इन 24 घंटों में आपको कौन सी बातों का ध्यान रखना है, आपका समय कैसा रहेगा, भाग्य का साथ मिलेगा या नहीं मिलेगा, सब कुछ बताएंगे। सबसे पहले नजर डाल लेते हैं इस दिन के पंचांग के ऊपर। तो दोस्तों, वैशाख की अमावस्या तिथि है, अश्विनी नक्षत्र का निर्माण हुआ है, विषकुंभ योग बना है, सूर्य इस दिन मेष राशि में है और कमाल की बात यह है कि चंद्रमा भी मेष राशि में ही संचार कर रहे हैं। अब दो दो बड़े ग्रहों का एक ही राशि में घूमना आपके जीवन के लिए क्या सुखदायी साबित होगा या दुखदायी साबित होगा, यह बात तो आपको आज की इस वीडियो में ही जानने को मिल पाएगी। वीडियो की शुरुआत करने से पहले महादेव के जितने भी सच्चे भक्त यह वीडियो देख रहे हैं, इसी पल इस वीडियो को लाइक करें, साथ ही कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से हर हर महादेव, जय श्री महाकाल जरूर लिख देना। दोस्तों, आपको बता दें, आने वाला यह दिन आपके जीवन में वैसे तो चारों ओर से खुशियां ही खुशियां लेकर आने वाला है, लेकिन जो नकारात्मक ग्रहों का प्रभाव है वह कुछ देर के लिए आपके काम बिगाड़ सकता है। व्यापार में दोस्तों, बरसों से चलती आ रही आपकी मेहनत इस दिन रंग लाएगी, लेकिन आपके दुश्मन, आपके गुप्त शत्रु आपको आगे बढ़ता देख बिल्कुल भी खुश नहीं होंगे और आपके कामों में बाधाएं पैदा करने का प्रयास करेंगे। तो आपके लिए बेहतर यह होगा दोस्तों कि इस दिन आप अपने विरोधियों से, अपने शत्रुओं से बचकर रहें, अन्यथा आपके कामों में रुकावटें आ सकती है। वर्क फ्रॉम होम कर रहे कर्मचारियों को फोन पर अपने सहयोगियों का बहुत अच्छा साथ मिलेगा। यदि बहुत समय से आपका कोई काम रुका हुआ है तो आपके जो उच्च सहयोगी है, अधिकारी है, वे आपकी मदद करेंगे। उनकी सहायता से आपके सारे रुके पड़े, अटके पड़े काम बहुत जल्द पूरे हो सकते हैं। पारिवारिक जीवन की यदि बात करें दोस्तों, तो पारिवारिक जीवन में सुख शांति बनी रहेगी, अपनों का आपको भरपूर साथ मिलेगा।
आपके परिवार के आपके अपने लोग हर कदम हर दम आपका साथ देंगे, जिनसे कि आप आने वाले सभी संकटों से लड़ सकोगे, उन सभी संकटों का डटकर सामना कर सकोगे। फिजूल खर्चों पर दोस्तों अभी के लिए आपको लगाम लगानी पड़ेगी। देखिए, बिना सोचे समझे खर्च करने की आपकी जो आदत है, आपकी वो आदत आने वाले इन 24 घंटों में आपको दुख दे सकती है। तो आपको दोस्तों और कुछ करें या ना करें, अपने खर्चों पर कंट्रोल करना होगा। पैसा बचाना सीखिए, आपकी आज की बचत ही भविष्य की कमाई बनेगी। बिना सोचे समझे खर्चा करने की गलती न करे। विद्यार्थियों के लिए समय बड़ा बलवान रहेगा। विद्यार्थियों को आने वाले इन 24 घंटों में अपने शिक्षकों का अच्छा साथ मिलेगा। आप अपने करियर, अपने भविष्य के प्रति कुछ महत्वपूर्ण निर्णय ले सकते हैं, कुछ महत्वपूर्ण फैसले ले सकते हैं। आपको आगे करियर में क्या करना है, उस दिशा में आगे बढ़ने के लिए आपको आज से ही मेहनत करना प्रारंभ करना पड़ेगी। अब देखिए दोस्तों, दिन आपके लिए शानदार है। दो दो बड़े ग्रह एक ही राशि में संचार कर रहे हैं। इसका अर्थ यह है कि पैसा तो आपके पास आएगा, पैसा का आना जाना लगा रहेगा, लेकिन दोस्तों यदि आपने खुद पर कंट्रोल नहीं किया, यदि आपने हर किसी पर आंख बंद कर कर विश्वास किया, तो लोग आपको धोखा देंगे। कोई ना कोई व्यक्ति आपका पैसा हड़पने का प्रयास करेगा। इसीलिए दोस्तों पैसों के मामलों में आपको अगले इन 24 घंटों में खुद को बहुत संभाल कर रखना होगा। सोच समझ कर आपको अपने निर्णय लेने होंगे। कोई व्यक्ति यदि आपसे बोल रहा है, कह रहा है कि यहाँ निवेश कर दे, यहाँ से तुझे बहुत लाभ मिलेगा, बहुत अच्छे परिणाम मिलेंगे, तो एकदम से उसकी बातों में आकर बिना सोचे समझे आप कहीं पर भी निवेश ना करें, अन्यथा आपका जो सालों का जमा किया हुआ पैसा है, आपकी जमा पूंजी डूब सकती है। यदि दोस्तों बेरोजगार जातकों की बात करें तो आपको बता दें, आने वाले अगले इन 24 घंटों में आपको रोजगार के एक से बढ़कर एक नए नए मौके मिलेंगे, नए नए अवसर मिलेंगे। आप जो सोच रहे हैं लंबे समय से, यदि आप सरकारी नौकरी करने का, गवर्नमेंट जॉब का या किसी प्राइवेट जॉब का या फिर खुद का कोई व्यापार करने का सोच रहे हैं, तो अगले 24 घंटों में जिंदगी आपको मौका देगी। आपकी किस्मत में अवसरों की कमी तो बिल्कुल भी नहीं है।
हर कदम पर जहां आप प्रयास करोगे वहां आपको सफलता मिलेगी। लेकिन दोस्तों आपकी गलती यह है कि आप कुछ नया करने से डरते हैं, आप आगे बढ़ने से डरते हैं, आप रिस्क लेने से डरते हैं। देखिए दोस्तों, जीवन में यदि कुछ बड़ा करना है तो छोटी मोटी रिस्क तो लेनी पड़ेगी, छोटा मोटा जोखिम तो उठाना पड़ेगा। हम आपको यह नहीं कहते कि आप बहुत बड़े बड़े जोखिम उठाइए, अपना सब कुछ बेच दीजिए, ऐसी गलती मत करिए, लेकिन छोटी छोटी रिस्क उठाइए जो आपके बजट में है, जितना नुकसान आप सहन कर सकते हैं, ऐसे रिस्क उठाकर यदि आप खुद का कोई काम शुरू करोगे तो अगले 24 घंटों में आपको उसके अच्छे परिणाम प्राप्त होने लगेंगे। साथ ही दोस्तों, इन 24 घंटों में काफी ज्यादा अनजान लोगों से आपकी मुलाकातें होने वाली है। व्यापार के सिलसिले में, दफ्तर के सिलसिले में या फिर काम के किसी और सिलसिले में आपको नए-नए लोगों के साथ मिलना पड़ेगा, उठना बैठना पड़ेगा। ऐसे में दोस्तों चार-चार नई बातें आपको सीखने को मिलेगी। कई बातों से आपका मन परेशान हो जाएगा, कई बातों से आप बहुत खुश हो जाएंगे, लेकिन अपने काम का तनाव केवल अपने काम तक ही आप सीमित रखना, दफ्तर का या व्यापार का तनाव आपको अपने घर तक लेकर नहीं आना है। साथ ही मित्रों आपको बता दें, आने वाले अगले इन 24 घंटों में स्वास्थ्य के मामले में आपको काफी सतर्क रहना होगा। छोटी मोटी भी यदि कोई परेशानी हो तो तुरंत चिकित्सालय जाके सलाह ले। स्वास्थ्य को लेकर इन 24 घंटों में आपको कोई भी रिस्क, कोई भी जोखिम नहीं उठाना है। साथ ही दोस्तों, यदि बहुत समय से पारिवारिक जीवन में कोई तनाव चल रहा है, किसी बात को लेकर कोई मतभेद चल रहे हैं, बार-बार लड़ाई झगड़े हो रहे हैं, घर का वातावरण बहुत खराब है, तो आने वाले अगले 24 घंटों में घर का वातावरण सुधरेगा, सारा तनाव दूर होगा। लेकिन उसके लिए दोस्तों आपको अपनों के साथ समय बिताने का प्रयास करना होगा। आपको अपने लोगों के साथ समय बिताना होगा, अपनों के मन की बातों को समझना होगा, तब जाकर दोस्तों आपकी सारी चिंताएं, आपका सारा तनाव कम होने लगेगा। साथ ही बचपन के मित्रों से इन 24 घंटों में आपकी मुलाकात हो सकती है। बहुत समय से आपके मन में कई सारी बातें दबी हुई थी, कई सारे प्रश्न आपके मन में चल रहे थे, तो बचपन के मित्रों से जब आप मिलेंगे तो समय कहाँ बीत जाएगा, कैसे बीत जाएगा, इस बारे में आपको पता ही नहीं लगेगा। और आप अपने मन के सारे राज उन्हें बता देंगे, आप अपने मन की सारी बातें उन्हें बताएंगे। इससे आपको बहुत अच्छा महसूस होगा, बहुत हल्का महसूस होगा और उनकी ओर से भी आपको कोई बहुत अच्छी सलाह मिल सकती है, उनकी ओर से भी आपको कोई बहुत अच्छा रास्ता मिलेगा जिस पर चलकर आपकी सारी मुसीबतों से आपको छुटकारा प्राप्त हो जाएगा। साथ ही दोस्तों, इन 24 घंटों में कोर्ट कचहरी के मामलों में काफी ज्यादा पैसा आपका लगने वाला है। यदि कोई कानूनी काम बहुत समय से आपका अटका पड़ा है, रुका पड़ा है, तो इन 24 घंटों में संपन्न तो होगा, लेकिन धन बहुत ज्यादा लगेगा और कानूनी कामों में धन लगना लाजमी है, यह बात आपको पता भी है। कुल मिलाकर दोस्तों दिन शानदार है, मेहनत का फल इस दिन आपको जरूर मिलेगा। तो दोस्तों यह थी कुछ खास, कुछ महत्वपूर्ण, कुछ आवश्यक बातें जो कि थी आपके आने वाले दिन को लेकर। आशा करेंगे दोस्तों वीडियो में बताई गई समस्त बातें आपको अच्छी लगी होगी, पसंद आई होगी, जानकारी अच्छी लगी हो, सुनकर आनंद आया हो, वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूले। साथ ही दोस्तों कमेंट बॉक्स में जाएं और सच्चे मन से हर हर महादेव, जय श्री महाकाल जरूर लिख दें। उसी के साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपको भी रोजाना प्रतिदिन ऐसी ही ज्ञानवर्धक वीडियोस मिलते रहे। अभी के लिए इस वीडियो को समाप्त करते हैं। आज की इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।